हाय एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे। स्वागत है आपका एक और नई वीडियो के अंदर। This is video number 15 of data structure and algorithm using JavaScript. आज की वीडियो में हम शुरू करने वाले हैं Sorting algorithms के बारे में। Insertion sort, radix, shell sort, bubble sort, quick sort, heap sort, ये सब क्या हैं, ये algorithms क्यों बनाई गई हैं, क्या यूज़ है इनका, इनका यूज़ करके ही हम कुछ सॉर्ट करते हैं, सॉर्टिंग होता क्या है, आज ये कवर करने वाले हैं। ठीक है, सो bubble sort देखेंगे आज, कोडिंग करेंगे, कोड करके देखेंगे, समझेंगे। ट्रस्ट मी गाइज, इस वीडियो के एंड तक आपको अच्छे से सब कुछ समझ आ जाएगा कि bubble sort क्यों हम करते हैं, इस एल्गोरिथम के पीछे क्या एग्जैक्ट होता है। कुछ एनिमेशंस दिखाऊंगा, उससे आप अच्छा आइडिया लगा पाओगे। ठीक है, कुछ साइट्स बताऊंगा जो बहुत इंटरेस्टिंग है, कुछ लोगों ने देखी हो बट कुछ लोगों ने नहीं देखी होंगी, आई एम डैम श्योर। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं, बट पहले समझते हैं सॉर्टिंग होता क्या है। देखिए, सॉर्टिंग का मतलब क्या है कि अरेंजमेंट, नंबर्स का अरेंजमेंट करना, या फिर असेंडिंग ऑर्डर में या डिसेंडिंग ऑर्डर में। जब आपके पास या फिर कुछ एलिमेंट्स हैं या फिर कुछ लेटर्स हैं, उसको आपको सॉर्ट करना है, या तो आप असेंडिंग ऑर्डर में करोगे या फिर डिसेंडिंग ऑर्डर में करोगे। ठीक है, दो ऑप्शन होंगे आपके पास। आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है या कोई एरे है, उसको आपको सॉर्ट करना हो तो हमारे पास कुछ algorithms होती हैं। ठीक है, ऐसा नहीं कि हम खुद की एल्गोरिथम नहीं बना सकते, हम एग्जिस्टिंग कोड को, जो हमारे पास कोड है, जो हमारे पास algorithms हैं, उनका रीयूज़ करके अपनी भी इन्वेंट कर सकते हैं। ठीक है, बट हमारे पास जो algorithms हैं हम उनका यूज़ करेंगे अभी, जो हमें मिलती हैं बाय डिफ़ॉल्ट, जो इंटरव्यू में पूछी जाती हैं। ठीक है, सो जो पहली है हमारी वो है bubble sort, उसके बाद फिर इंसर्शन, सेल, शेल सॉर्ट, हीप और क्विक सॉर्ट, ये सारी हम कवर करेंगे। और उसके बाद जो कुछ कॉन्सेप्ट हमारे रह गए हैं सर्च के अंदर, जो सर्च एल्गोरिथम है हमारी, जबकि हमने लास्ट वीडियो में करा था वैसे लीनियर सर्च, बाइनरी सर्च मैं ऑलरेडी कवर कर चुका हूँ। एक हमारे पास है नेव सर्च, वो भी हम कवर करेंगे। और दो तीन चीज़ें मेरे पास और भी लिखी हुई हैं जो मुझे करानी है सर्चिंग के अंदर, वो हम कवर करेंगे। बट मैंने कहा चलो पहले ना काफ़ी दिन बाद मैं वीडियो बना रहा हूँ, सो फ्रेश स्टार्ट करते हैं, फटाफट से सॉर्टिंग ख़त्म करते हैं, उसके बाद जो पेंडिंग चीज़ें रह गई हैं सर्चिंग के अंदर वो हम कवर करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। Bubble sort को समझने से पहले थोड़ा सा और हम टेस्ट ले लेते हैं सॉर्टिंग का। तो ये कुछ वीडियोस है गाइस हमारी जो हमने 14 अभी तक कवर की हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आप फॉलो कर सकते हो अगर आप इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हो। ये एक साइट है, आई एम नॉट श्योर कि आप लोगों आप लोग अवेयर हैं इससे नहीं है। तो ये साइट के अंदर क्या है, हमारे पास इंसर्शन सॉर्ट है, सिलेक्शन है, बबल है, शेल सॉर्ट है, मर्ज है, हीप है, क्विक सॉर्ट है। तो हमारे पास क्या है कि ये अभी मैं प्ले करूंगा, रैंडम प्ले कर सकता हूँ, नियरली सॉर्टेड प्ले कर सकता हूँ, रिवर्स ऑर्डर में मुझे करना हो तो कौन सी सबसे पहले ख़त्म होगी, तो कौन सा सबसे ज़्यादा टाइम ले रही है इन टर्म्स ऑफ, अगर हम टाइम कॉम्प्लेक्सिटी के टर्म में बात करें तो। तो अभी हम बोल तो बबल कवर कर रहे हैं, देखते हैं बबल कब ख़त्म होती है। तो मैं एक रैंडम प्ले करता हूँ, तो ये चलनी शुरू हो जाएगी यहाँ पे। देखिए चलनी शुरू हो चुकी है। देखते हैं सबसे पहले कौन सी ख़त्म होती है। आ, पूरा यहाँ पे कंपटीशन चल रहा है। देखिए शेल मर्ज खत्म हो चुकी है, हिप भी खत्म हो चुकी है, बबल और सिलेक्शन अभी चल रही है, बबल खत्म, सिलेक्शन अभी चल रही है। तो इसका मतलब सिलेक्शन बहुत ज़्यादा टाइम लेती है। बबल, क्योंकि बबल और सिलेक्शन लास्ट में कंपटीशन चल रहा था, बबल पहले खत्म हो गई, लास्ट में सिलेक्शन खत्म हुई। रिवर्स ऑर्डर में चला के देखते हैं एक बार। <laughs> आ, ओके, शेल भाई शेल सबसे पहले ख़त्म हो रही है, उसके बाद मर्ज ये सब खत्म हो गई, हीप क्विक एक साथ में ही, इंसर्शन सिलेक्शन बबल में कंपटीशन, इंसर्शन पहले ख़त्म, बबल फिर सिलेक्शन। सिलेक्शन ने यहाँ भी पूरा टाइम लिया है, तो सबसे ज़्यादा टाइम लेती है वो सिलेक्शन सॉर्ट है, ठीक है। इससे हमें आइडिया हो गया। <laughs> तो ये कुछ algorithms है गाइस जो हम इस tutorial में कवर करने वाले हैं, अच्छे से समझेंगे इसको, क्या पूरा प्रोसेस है, एवरीथिंग। सो आई बिलीव इससे काफ़ी आपको आइडिया हो गया होगा। इसका लिंक मैं दे दूंगा, डोंट वरी, ठीक है। चलिए अब शुरू करते हैं। सबसे पहली एल्गोरिथम जो हमारी है bubble sort, जिसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी होती है O N square, right. Quadratic है, दो बार लूप चलता है इसके अंदर। और अभी समझते हैं, पहले मैं आपको एक और साइट बताता हूँ जो बहुत इंटरेस्टिंग है, जिससे आप और अच्छा आइडिया लगा पाओगे। आई थिंक अजय नाम था उसका विजुअल एल्गो था शायद, रुक जाओ, विजुअल एल्गो, हाँ ठीक है, विजुअल, हाँ ये साइट अगर बहुत इंटरेस्टिंग है। तो आपके पास जितने भी कॉन्सेप्ट है DS के वो सारे आपको यहाँ ना एनिमेशन वे में देख सकते हो। तो मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगी, इसका लिंक भी मैं दे दूंगा। तो जो चीज़ इंटरेस्टिंग लगती है हम पीछे नहीं हटते, उसका लिंक हम ज़रूर देते हैं। तो यहाँ पे मैं एग्जिट कर देता हूँ, स्केप कर देता हूँ। देखिए तो ये साइट है गाइस, हमारे पास कुछ नंबर्स हैं, इन नंबर्स को हमें सॉर्ट करना है। अब bubble sort कैसे काम करता है मैं कुछ बताता हूँ पहले, फिर हम देखेंगे कि ये जो एनिमेशन है वैसे काम कर रही है नहीं कर रही है। Bubble sort में क्या होता है कि जो भी मेरा सबसे मैक्सिमम एलिमेंट होगा ना, सबसे बड़ा वाला एलिमेंट होगा, वो सबसे लास्ट में जाएगा। इस एल्गोरिथम का जो मेन उद्देश्य है ना, जो मैक्सिमम एलिमेंट है उसको लास्ट तक पहुंचाना है। कंपैरिजन करते रहोगे आप, लूप चलता रहेगा। जैसे मैंने कहा दो लूप चलेंगे तो पहला लूप चलेगा आपका, उसके बाद सेकंड लूप चलता रहेगा। वो सेकंड लूप जो होगा वो कंपैरिजन करता रहेगा, उस बड़े एलिमेंट को लास्ट तक लेके जाएगा। फिर जैसे ही लास्ट तक पहुंच जाएगा फिर लूप दोबारा चलेगा, उसके बाद फिर वो यही काम होता रहेगा। तो यहाँ पे क्या है कि नंबर ऑफ आइट्रेशंस बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा। इस इसलिए ये एल्गोरिथम थोड़ा टाइम लेती है और जो इसकी टाइम कॉम्प्लेक्सिटी है वो है ओ एन स्क्वायर, ठीक है। तो जैसा आप देख रहे हो यहाँ पे, आ, देखने से पहले अगर अभी तक मेरे साथ जुड़े हुए हो, सुन रहे हो, मज़ा आ रहा है तो इसे लाइक ज़रूर करना वीडियो को, जस्ट फॉर माई मोटिवेशन, और शेयर ज़रूर करना और कमेंट करना वीडियो में क्या इंटरेस्टिंग लगा, ठीक है। पता है क्या होता है, जैसे अगर आप, मैं तो पूरा यहाँ पे मेहनत कर रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ, इसको एडिट भी करूँगा अभी, फिर इसको आ, तैयार करके ही वीडियो पे मतलब मेहनत लगती है, उसके बाद ये Youtube पे आती है। तो मुझे बस कुछ नहीं चाहिए आपसे, बस आप रिटर्न में जस्ट एक थम्स अप और एक कमेंट अपना दे दिया करो, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले और नेक्स्ट टाइम मैं जल्दी जल्दी वीडियो बनाऊँ। समझ रहे हो? चलो <laughs> सो ये कुछ एलिमेंट्स है मेरे पास three, forty four, thirty eight, five, forty seven, fifteen. तो अभी देखिए यहाँ पे सबसे बड़ा एलिमेंट 44 है, तो मेरा पहला एलिमेंट है जो कि बड़ा नहीं है, पर 44 और 38 अगर हम कंपेयर करेंगे तो 44 बड़ा, तो ये स्वैप हो जाएगा, 38 पहले आ जाएगा फिर 44, फिर यहाँ पे चलता रहेगा चलता रहेगा, 47 पहले आ गया तो 47 अब मेरा बड़ा एलिमेंट बन जाएगा, फिर हमें 47 हमारा लास्ट तक जाएगा। तो ऐसे आपका कंपैरिजन होता रहेगा और जो बड़ा एलिमेंट होगा वो आपके लास्ट तक जाएगा। तो ये आइट्रेशन चल रही है स्टार्टिंग से, आइट्रेशन यहाँ से शुरू हुई है, चलती रहेगी चलती रहेगी, बीच में जो छोटे बड़े एलिमेंट आते रहेंगे, जो बड़े होंगे वो फिर ऐसे पीछे जाते रहेंगे। तो पूरा जब आइट्रेशन पहला ख़त्म हो जाएगा, दोबारा से फिर आइट्रेशन शुरू होगी, जब तक मेरा ये सॉर्टेड ना हो जाए। चलिए देखते हैं, प्ले करते हैं, गो कर देते हैं यहाँ पे। देखिए शुरू हो गई कहानी 44, देन देखिए जा रहा है पीछे 47, अब 47 जाएगा, अभी कोई बड़ा है फिफ्टी है ना, देखिए यहाँ पे चलता रहेगा चलता रहेगा, कंपैरिजन हो रहा है यहाँ पे। ये पहला आइट्रेशन यहाँ पे ख़त्म, ख़त्म हो गया, ऑरेंज हो गया, देखिए 50 हो गया। अब दूसरा आइट्रेशन शुरू हो गया, 44 अब बड़ा है, 44 26 कंपैरिजन, फिर 27 के साथ हुआ, फिर ये 2 के 2 पहले आ गया, फिर देखिए ये 19, ये देखिए 48 बड़ा, चलो जी दोबारा से 38, अब 38 बड़ा है। तो इस तरीके से देखिए, आप ध्यान से देखते रहिए, बहुत इंटरेस्टिंग है ये। 2 आया, तो ऐसे हम दो दो एलिमेंट को कंपेयर करते हैं और जो बड़ा होता है फिर उसके बाद नेक्स्ट दो, फिर नेक्स्ट दो, फिर नेक्स्ट दो। ये देखिए, देख रहे हो 38, 19, 44, अब 46, अब यहाँ पे हमारा 26, फिर 27, फिर ये शिफ्ट हो जाएगा कि बड़ा है 36, 38 अब शिफ्ट होगा 44। ठीक है जी। <laughs> इसको होने देते हैं। यहाँ पे साइड में देखिए लॉजिक चल रहा है, यहाँ पे एल्गोरिथम चल रही है ये इस तरीके से। तो यहाँ पे बेसिकली मैं कमेंट्री अपनी चालू रखता हूँ। यहाँ पे हो क्या रहा है, एक पूरी मतलब लूप चलेगा आपका, और उस लूप चलने के दौरान जितने भी एलिमेंट्स हैं वो सारे ट्रेवर्स होंगे, सारे विजिट होंगे, और जो बड़ा एलिमेंट होगा वो नेक्स्ट हो जाएगा। अब जब नेक्स्ट कंपैरिजन होगा, मान लीजिए कोई और बड़ा आ गया तो उसके साथ स्वैप हो जाएगा, फिर वो बड़ा बन जाएगा। स्वैपिंग हो चुकी है जी। <laughs> बट ठीक है, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है। आई थिंक विजुअल से आप काफ़ी रिलेट कर पा रहे होगे। चलिए इसका लॉजिक बनाते हैं, और मैं अभी एक चीज़ बताता हूँ आपको। अभी ना इसमें मैं थोड़ा सा हेरा फेरी करने वाला हूँ। <laughs> हेरा फेरी मतलब ये कि ये जो ना अभी लूप चलेगा मेरा, बट मुझे ये बात समझ आ रही है इस विजुअल को देख के कि जो मेरा मैक्सिमम एलिमेंट है, मुझे पता है कि ये जब पहली बार स्वैप, जब पहली बार आइट्रेशन होगा, पहली बार जब विजिट होगा, तो उस केस में क्या है कि ये 50 अब मुझे पक्का पता चल गया है कि जो मैक्सिमम एलिमेंट है फर्स्ट आइट्रेशन में जो लास्ट वाले एलिमेंट है वो मैक्सिमम है। मुझे बात समझ आ रही है। सेकंड आइट्रेशन वाला है मुझे पता चल गया है मैक्सिमम है। देखिए आप रिवर्स में देखिए ना, तो क्यों ना जो मेरा पहला लूप है उसको मैं आ, जो मेरा एरे है उसकी लेंथ तक चलाऊँ, फिर माइनस माइनस करता रहूँ। हम क्यों पूरी बार लूप चलाएं, हम एंड तक हर बार मैं लूप पूरी बार क्यों चलाऊँ, डजेंट मेक सेंस ना। अभी समझाता हूँ, कोड लिख के समझ पाओगे। तो मुझे पता है कि मेरा जो पहला, अब जब पहली बार मेरा लूप चलेगा, जो पहला पहली बार जब लूप चलेगा और जो इंटरनल लूप कंपैरिजन के लिए मैं चलाऊंगा, तो मेरा जो मैक्सिमम एलिमेंट है वो मुझे पता है कि हमारा ऑब्जेक्टिव इस एल्गोरिथम का क्या है कि जो मैक्सिमम एलिमेंट है उसको लास्ट तक पहुंचाना है, और मुझे पता है कि जो लास्ट एलिमेंट है वो मैक्सिमम है, तो जब मैं सेकंड टाइम लूप चलाऊंगा तो मैं क्यों उसको लास्ट तक चलाऊं, उसे एक कम चलाऊं और हर बार कम करता रहूं, उससे मेरे आइटरेशंस कम होते रहेंगे सेकंड लूप के लिए। ठीक है, बताता हूँ अभी क्या बोल रहा हूँ, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है यहाँ पे, I can understand, relate also. So चलिए फिर कोडिंग करते हैं इसकी, समझते हैं जो मैं बोल रहा हूँ अभी। ठीक है, so sorting algorithm where the largest value is bubbled up at the top, मतलब लेफ्ट टू राइट, और जो राइट वाला होगा वो सबसे जो हम हमारा जो स्टार्टिंग एलिमेंट होगा जो सबसे बड़ा होगा उसे हम राइट तक लेके जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट कर लेते हैं, आ, नाम दे देते हैं इसका bubble sort. ये एक एरे रिसीव करेगा और यहाँ पे मैं लूप लगाने वाला हूँ एक जो मेरा आउटर लूप होगा, लेट आई ज़ीरो। मैंने कहा था कि इसको हम चलाएंगे, आ, एक काम करते हैं, आई की वैल्यू ले लेते हैं हम यहाँ पे एरे की जो लेंथ होगी, I is greater than zero, तो इसकी लेंथ कितनी आने वाली है देखते हैं अभी। यहाँ पे आई माइनस माइनस कर देंगे, ठीक है, और उसके बाद मैं कुछ एलिमेंट्स भी लूँगा अभी। लेट जे लूप चलेगा मेरा जीरो से लेके जे मेरा चलेगा आई तक, ठीक है, और जे प्लस करते रहेंगे। चलो, तो ये कुछ कंडीशंस रहने वाली है मेरी, और यहाँ से हम इसकी कॉलिंग कर देंगे। एक वेरिएबल ले लेते हैं कॉन्स्ट आर ई सी रिजल्ट के लिए, और यहाँ से इस फंक्शन को मैं कॉल करने वाला हूँ, और इसमें हम पास करेंगे अपना एरे। ठीक है, तो यहाँ पे हम कुछ एलिमेंट्स दे देते हैं। तो यहाँ पे मैं एलिमेंट्स दे देता हूँ फाइव थ्री फोर ले लेते हैं, वन टू एट सिक्स सेवन। ठीक है, तो यहाँ पे हमने कुछ अनऑर्डर्ड एलिमेंट ले लिए, जैसे पाँच मेरा बड़ा है तो फिर पाँच और पाँच बड़ा है तो पाँच स्वैप हो जाएगा, फिर फिर फाइव फोर, फिर फोर फाइव यहाँ, तो हम पाँच को लास्ट में भेजेंगे। फिर लास्ट में मुझे पता है कि सेवन मेरा बड़ा ही रहेगा, जब पाँच और छः आएगा फिर छः छः सात, तो मतलब जो मैक्स एलिमेंट है मेरा लास्ट में चला जाएगा। तो हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे एरे की लेंथ निकाल रहे हैं, जो कि मुझे पता है कितनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ है। तो मैक्सिमम एलिमेंट मतलब मैक्सिमम जो मेरा आई की वैल्यू वो एट हो गई, eight is greater than zero, yes, and अंदर वाले लूप में आएगा। जे जीरो है, J is less than eight, तो अब ये सेकंड लूप जो है मेरा चलेगा फिर, और यहीं पे मैं चेक लगाऊंगा कि अगर मेरा एरे ऑफ जे बड़ा होता है नेक्स्ट, मतलब उसका जो अगला एलिमेंट है उससे, जे प्लस वन कर देते हैं यहाँ पे सिंपल। तो उस केस में हम क्या करेंगे, स्वैप कर देंगे सिंपल। और अगर दो एलिमेंट को स्वैप करना हो JavaScript के अंदर बहुत ईजी है। आपको क्या करना होता है, वो सेम एज इट इज़ लिख दो पहले तो जे और कोमा जे प्लस वन, ठीक है, इक्वल टू सेम ये दोबारा से कर, कर देंगे कॉपी पेस्ट, और, और यहाँ पे हम कर देंगे जे प्लस वन और यहाँ पे कर देंगे जे। ये बहुत ईजी तरीका होता है स्वैप करने का। बस जी यहाँ पे लगा देंगे कंसोल, ओके, और यहाँ मैं रिज़ल्ट प्रिंट कराने वाला हूँ जो कि है ये। और एक बार रन कर लेते हैं, कोई एरर नहीं आएगा तो समझते हैं इसको और अच्छे से। तो यहाँ पे हमारे पास अनडिफाइन आ गया, ओके। अनडिफाइन लेंथ मेरी एट है, eight is greater than zero, अंदर आएगा जे। अच्छा तो हमने जीरो से स्टार्ट किया है तो मुझे यहाँ पे करना पड़ेगा आई माइनस वन, ठीक है। आई की वैल्यू क्या है, एट, तो एट माइनस वन सेवन, क्योंकि अगर जीरो से करेंगे zero one two three four five six seven, इसलिए जीरो शुरू किया है। उसके बाद यहाँ पे रन करते हैं, अच्छा दोबारा से अनडिफाइन आ गया, ओ माय गॉड चैलेंज। <laughs> अच्छा तो यहाँ पे हमारे पास कांस्टेंट है, तो यहाँ पे हम इसको, हमें अपने उसको भी तो चाहिए ना यार, रिटर्न भी तो कराना पड़ेगा अपना रिजल्ट। ऐसे कैसे बना, तो अनडिफाइन देता रहेगा वो। JavaScript में अनडिफाइन बहुत आता है यार, है ना। रिएक्ट पे जब एक प्रोजेक्ट पे हम काम कर रहे थे, अनडिफाइन और नल के लिए तो हर हर ऑब्जेक्ट पे कंडीशन लगानी पड़ती है। तो यहाँ पे एरे कर देते हैं फटाफट से, क्योंकि मुझे एरे चाहिए ना, जो मेरे पास सॉर्टेड एरे है। आई थिंक आपको दिक्कत होनी नहीं चाहिए अजय। Yes, so one two three four five six seven eight number sort हो चुके हैं एकदम चकाचक। तो अभी हमने देखा भी एनिमेशन वे में, तो बहुत सिंपल सा लॉजिक है गाइस। हमने क्या किया है, मैंने एक चीज़ की है, मैं चाहता तो यहाँ पे ना आई जीरो ले सकता था और फिर जीरो से मैक्स लेंथ तक चलाता, बट क्यों करें यार, जब मुझे पता है कि मेरा जो स्टार्टिंग में जो एलिमेंट है, जब हम कंडीशन लगा के मैच कर रहे हैं, उसको हम सबसे आखिरी तक पहुँचा रहे हैं, तो हम क्या, हमें पता है, तो इसलिए मैंने आई माइनस माइनस कर दिया कि फिर वो लास्ट तक, लास्ट वाला ना चले, उससे एक कम। तो जैसे मान लो अभी आई की वैल्यू मेरी क्या है, आठ है, तो eight is greater than zero, yes, अंदर वाला लूप चलेगा सात बार, क्योंकि जीरो से शुरू कर रहे हैं, सात बार चलेगा, कंपेरिजन करता रहेगा। जब पूरा कंपेरिजन हो जाएगा तो कुछ ऐसा रिजल्ट आ जाएगा आपके पास, पहला रिजल्ट जो आएगा। यहाँ पे दिखाते हैं आपको जरा, जो हम बोल रहे हैं करके दिखाते हैं एक बार। तो पहली बार होगा जी, क्या होगा मेरे पास अभी जब अंदर, अंदर, अंदर लूप चल रहा होगा हमारे पास क्या होगा, सेम इसे कॉपी कर लेते हैं यहाँ से, तो ये मेरे पास हो जाएगा तीन पाँच, ठीक है, ये ऐसे ही रहेगा। उसके बाद फिर दोबारा चलेगा, मतलब अंदर लूप चल रहा है अभी, ये स्वैपिंग हो रही है, मैं आपको वर्किंग दिखा रहा हूँ। उसके बाद फिर ये बड़ा है तो ये हो जाएगा चार पाँच, ठीक है। फिर दोबारा से ये लूप चल रहा है अभी, लूप, लूप अंदर वाला जो लूप चल रहा है, बाहर वाला लूप पे भी नहीं, अभी अंदर वाला लूप चले जा रहा है, ठीक है। अब जो हमने आपने एनिमेशन देखी थी, मैं करके दिखा रहा हूँ। तो ये पाँच बड़ा है जी यहाँ पे, तो ये हो जाएगा एक, फिर पाँच, देखते रहो अभी तुम ध्यान से। <laughs> उसके बाद फिर यहाँ पे अंदर कहानी चल रही है दो पाँच, ठीक है, उसके बाद ये छोटा है, आठ आ गया हमारा, तो फिर ये ऐसे ही रहेगा। फिर यहाँ पे हो जाएगा छः आठ, फिर उसके बाद ये लूप हमारा सेकंड वाला ख़त्म, बस होने ही वाला है। सात आठ, ये आपका ख़त्म हो गया सेकंड लूप। तो जैसे ही सेकंड लूप ख़त्म हो जाएगा फिर दोबारा से आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, क्योंकि मुझे पता है मेरे पास मैक्स एलिमेंट यहाँ पे आ चुका है एट। अब आपको जो नया एरिया गाइस वो ये वाला है, ना कि वो वाला। अब इस पर कहानी सारी दोबारा से होगी। फिर चार बड़ा है, ये स्टेप दोबारा, इतने स्टेप्स फिर आपके दोबारा होंगे, सेकंड लूप दोबारा चलेगा इतनी बार, बट इतनी बार नहीं, एक कम, क्योंकि हमने यहाँ पे माइनस कर रखा है। मुझे पता है कि मेरा लास्ट एलिमेंट बड़ा ही है, तो अब क्या होगा, हम चलाएंगे कंपैरिजन जो होने वाला है इस पे होने वाला है, इतने में, सॉरी इतने में कंपेयर, अब इतने में चलेगा बस सात तक बस, क्योंकि हमने क्या करा है माइनस कर दिया। तो माइनस करेंगे तो क्या होगा, वैल्यू हो जाएगी हमारी सेवन हो जाएगी, क्योंकि आप आई के वैल्यू माइनस कर रहे हो, तो seven is greater than zero, yes, तो अंदर लूप चलेगा छः तक, क्योंकि जीरो से शुरू कर रहे हो बस। तो इतने एलिमेंट्स ही आपके अब होने वाले हैं, ठीक है। बस जी, इससे बेहतर मैं नहीं समझा सकता। <laughs> Thank you so much guys for watching this. अगर फिर भी कोई डाउट हो तो यू कैन कमेंट आउट, और बाकी जितने और मित्र हैं हमारे, जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं, किसी को समझना है तो प्लीज़ उस पर रिप्लाई करना, ऐसी हेल्प करना एक दूसरे की। बाकी this is something guys bubble sort, I hope काफ़ी अच्छे से क्लियर हो गया होगा। बाकी इन दोनों साइट्स के मैं लिंक दे दूंगा, एंड अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, ठीक है। चलो मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट शॉर्ट में, और थैंक यू सो मच, मिलता हूँ आपसे जल्दी। Good night.